बांग्लादेश की सुप्रीम कोर्ट ने रविवार को एक फैसला सुनाया है और आपको बता दें, बांग्लादेश की सर्वोच्च अदालत ने ये फैसला सुनाया है, पर माना जा रहा है ये भारत के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। बांग्लादेशी सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला बेहद ऐतिहासिक माना जा रहा है। जानेंगे बांग्लादेश में क्या हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ सबसे बड़ी खबर, स्क्रीन पर एक शख्स देख रहे हैं आप। इस शख्स ने यूरोप के बारे में एक बहुत बड़ा खुलासा किया है और ये कहा है कि यूरोप भारत के आगे फेल हो चुका है और यूरोप को सोचने की जरूरत है। इस क्षेत्र में आपको बता दें, अंतरिक्ष के क्षेत्र में आखिर भारत ने ऐसा क्या कर दिया है, जानेंगे। अब सीधे टक्कर क्यों बताई जा रही है कि भारत और चाइना का होगा और अमेरिका भारत को छोड़ना नहीं चाहेगा, अमेरिका भारत के साथ मिलकर रहना चाहेगा। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। बात करें बांग्लादेश की, तो बांग्लादेश की सबसे बड़ी अदालत ने रविवार को एक फैसला सुनाया और इस फैसले में देश की सबसे बड़ी इस्लामिक पार्टी जमाते इस्लामी के चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध बरकरार रखा है। बांग्लादेश सुप्रीम कोर्ट ने जमाते इस्लामी के चुनाव लड़ने की इजाजत देने वाली याचिका को खारिज कर दिया है। बांग्लादेशी सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला ऐतिहासिक माना जा रहा है। इस फैसले के बाद मौजूदा प्रधानमंत्री शेख हसीना के रास्ते का सबसे बड़ा कांटा साफ हो गया है। बांग्लादेश की सर्वोच्च अदालत ने साल 2013 में इस्लामिक पार्टी जमाते इस्लामी को देश की धर्मनिरपेक्षता के प्रावधानों का उल्लंघन करने का दोषी करार दिया था और उसके चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध लगा दिया था। बांग्लादेश में अगले साल 7 जनवरी को लोकसभा चुनाव होने वाले हैं और जमाते इस्लामी ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर सर्वोच्च अदालत से 2013 के फैसले को पलटने की अपील की थी, जिसे कोर्ट ने खारिज कर दिया। सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश अबुदेल हसैन की अध्यक्षता में सुप्रीम कोर्ट के डिवीजन की पाँच सदस्यीय पीठ ने ये फैसला सुनाया। बांग्लादेश जमाते इस्लामी के इलेक्शन कमीशन के रजिस्ट्रेशन को 10 साल पहले रद्द कर दिया गया था। इनके चुनाव चिन्ह को भी रद्द कर दिया गया था। हालांकि हाई कोर्ट ने जमाते इस्लामी के चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध नहीं लगाया था, लेकिन बाद में सुप्रीम कोर्ट ने इनके चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध लगा दिया था। आपको बता दें, ये सब कुछ तब हुआ था, इस कोर्ट का फैसला तब आया था जब पाकिस्तान के खिलाफ देश के 1971 के स्वतंत्रता संग्राम का विरोध करने के लिए पार्टी पर प्रतिबंध लगाने की मांग के बीच आया था। प्रधानमंत्री शेख हसीना की सरकार ने 2009 में सत्ता में आने के बाद देश के स्वतंत्रता संग्राम के दौरान नरसंहार, युद्ध अपराधों के कृत्यों में भूमिका के लिए बांग्लादेश जमाते इस्लामी के शीर्ष नेताओं पर मुकदमा चलाने की मांग की थी। वहीं साल 2013 के बाद जमाते इस्लामी के कई बड़े बड़े नेताओं को सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद फांसी दे दी गई थी, जबकि कई नेताओं को उम्र कैद सजा सुनाई गई थी। उन्नीस सौ इकहत्तर के आंदोलन के दौरान जमाते इस्लामी ने खुलकर पाकिस्तान का साथ दिया था और बांग्लादेश में पाकिस्तानी आर्मी ने जो किया था, इसमें इस संगठन ने बहुत बड़ी भूमिका निभाई। वहीं बांग्लादेश बनने के बाद भी जमाते इस्लामी का पाकिस्तान के साथ काफी करीबी रिश्ता बना हुआ है। जमाते इस्लामी पार्टी के खिलाफ खड़े वकील का कहना है कि उच्च न्यायालय के फैसले को भी बरकरार रखा गया है। ये न तो चुनाव लड़ सकती है और न ही किसी तरह की रैलियों का आयोजन कर सकती है। वैसे आपको बता दें, इस बात को लेकर अमेरिका और बांग्लादेश के बीच लंबे समय से तनाव रहा है। अमेरिका ने फ्री एंड फेयर इलेक्शन के नाम पर बांग्लादेश सरकार के कई बड़े मंत्रियों और प्रधानमंत्री शेख हसीना के पार्टी के कई नेताओं पर वीजा प्रतिबंध इसी साल लगाए हैं। वैसे आपको बता दें, ये पार्टी अगर सत्ता पे आती है तो भारत के लिए ये एक बहुत बड़ा खतरा है। ये बात तो आपको समझ में आ ही गया होगा। साल 2001 से 2006 तक खालिदा जिया द्वारा चलाया गया था सरकार और उस समय भारत के रिश्ते अच्छे नहीं थे। शेख हसीना को भारत का करीबी माना जाता है। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए। इस आर्टिकल ने एक बड़ा खुलासा किया है। इस आर्टिकल में क्या कहा जा रहा है कि पहला ऐसा देश बन सकता है चाइना जो नासा को हराकर चंद्रमा पर अपना बेस बना ले। अब ऐसा क्यों कहा जा रहा है तो आपको बता दें, ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि चाइना 2035 तक मानव भेजना चाहता है चांद पर और वो अपने ट्रैक में माना जा रहा है कि ठीक ठाक चल रहा है। और ये कहना किसका है, स्क्रीन पर आप देख लीजिए, नासा के एडमिन बिल नेल्सन का कहना है कि चाइना लग रहा है जैसे 2035 तक के अपने जो टारगेट है उसको पालेगा। लेकिन नासा के साथ क्या है, नासा ने टारगेट तो बनाया है पर नासा उस टारगेट को पा पाएगा इसके लिए अभी संदेह है। क्यों? तो इनका कहना है कि हमने 2025, 2026, 2030 तक के लिए बहुत प्रोग्राम बनाए हैं, पर ऐसा लग रहा है जैसे कि ये सारे प्रोग्राम अभी डिले होते जा रहे हैं, इसलिए हम चांद पर पहुंच पाएंगे और बेस बना पाएंगे। अगर चाइना अपने टारगेट को पूरा कर पाता है और नासा पूरा नहीं कर पाता है तो कौन इस टारगेट को पूरा कर सकता है? क्या चाइना को चैलेंज भारत दे सकता है? तो आपको बता दें, नासा लगा तो हुआ है और न सिर्फ नासा बल्कि प्राइवेट सेक्टर भी लगा हुआ है। स्क्रीन पर आप एलन मस्क की एक रिपोर्ट देख सकते हैं। हालांकि इनका जो स्टारशिप स्पेसक्राफ्ट था ये फेल हो गया दूसरी बार भी, पर इस तरह के प्रोग्राम ये लगातार कर रहे हैं क्योंकि इन्हें पता है आने वाला समय अंतरिक्ष का है और जो अंतरिक्ष पर पहले पहुंच गया उसी का कब्जा हो जाएगा। ऐसे में भारत के ऊपर क्यों भरोसा बताया जा रहा है? और अब आपको समझ में आएगा कि आखिरकार आर्टेमिस में भारत को क्यों लिया गया। स्क्रीन पर एक मैप देख रहे हैं। एक जमाना था जब एसा यानी यूरोप का स्पेस एजेंसी ये बहुत ज़्यादा फेमस था और नासा ने एसा के साथ मिलकर काम करना शुरू किया। नासा बहुत आक्रामक तरीके से काम कर रहा था, लेकिन एसा छोटे-छोटे प्रोजेक्ट और उतना ध्यान इसने स्पेस पर कभी नहीं दिया। और आज की डेट में क्या है तो आपको बता दें, स्क्रीन पर आप एक आर्टिकल देख रहे हैं। इस आर्टिकल में एक बड़ा खुलासा किया गया। यूरोपियन एजेंसी के डायरेक्टर, डायरेक्टर जनरल जोसेफ, ये जो यहाँ बैठे हुए हैं, इन्होंने एक समिट के दौरान कई बड़े खुलासे किए। इन्होंने कहा कि यूरोप ने अब सीख लिया है और यूरोप अपने मॉडल को बदलेगा और प्राइवेट प्लेयर्स को अब हम एंट्री देंगे। एक दूसरा समिट देखिए जहां बहुत बड़े-बड़े खुलासे हो रहे हैं। इतना साफ-साफ बोलते मैंने पहले कभी किसी को नहीं देखा। ये जो शख्स हैं, ये शख्स भी डायरेक्टर जनरल हैं, वाल्टर पेल्जर। इन्होंने तो एकदम खुल्लम खुल्ला बोलना शुरू कर दिया है। स्क्रीन पर आप कटिंग देख सकते हैं। इन्होंने कहा कि मैं जो बोलने जा रहा हूँ वो बहुत सारे लोगों को अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन सच सुनिए। और सच क्या है? सच ये है कि हम बहुत पीछे हैं, हमारे पास बजट नहीं है, हमारे पास करने वाले क्षमता नहीं है। ये जर्मन स्पेस एजेंसी के डायरेक्टर जनरल हैं। इन्होंने कहा कि सच को स्वीकार करो, यूरोपीय यूरोपीय स्पेस एजेंसी सालाना खर्च कर रही है सात बिलियन यूरो, चाइना खर्च कर रहा है तीस बिलियन यूरो और भारत कर रहा है दस बिलियन यूरो। अगर हमें कंपटीशन में आना है तो कम से कम बीस बिलियन यूरो करना होगा। और अभी भी हमें लगता है कि हमारे पास वैसी इंडस्ट्री उस तरीके की चीज़ें नहीं है कि हम बहुत बड़ा बड़ा प्लान कर सकें। ये तब कहा इन्होंने जब इनसे ऑडियंस ने ये सवाल किया कि हम भारत के जैसा, चाइना के जैसा या अमेरिका के जैसा क्यों नहीं सोचते हैं, तब इन्होंने ये बात कही। इस क्रम में ये बताया जा रहा है कि भारत की स्पेस एजेंसी यूरोप की एजेंसी से काफ़ी आगे निकल चुकी है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।